Good morning student. Previous video class में हमने काव्यखंड, क्षितिज पाठ्यपुस्तक के काव्यखंड का चैप्टर नंबर नाइन, जो कि काव्यखंड का फ़र्स्ट चैप्टर है, वो हमने कंप्लीट कर लिया कबीरदास जी की शब्द और साखियाँ। आज हम काव्यखंड का चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर टेन, वाक। ये कवयित्री ललित द्वारा रचित है। सबसे पहले हम कवयित्री जी का जीवन परिचय रीड करते हैं। ललित कश्मीर की लोकप्रिय कवयित्री है। उनके जीवन के बारे में प्रामाणिक जानकारी नहीं मिलती, अर्थात उनके जीवन के बारे में कुछ भी प्रामाणिक जानकारी नहीं मिली, केवल अनुमान और कल्पना के आधार पर ही बताया जाता है। किंवदंतियों के आधार पर ही उनके जीवन का परिचय दिया गया है। उनका जन्म 1320 ईस्वी के आसपास श्रीनगर के पास स्थित गांव में हुआ था। उन्हें ललेश्वरी, लल्ला, लल योगेश्वरी, ललारिफा आदि नामों से भी जाना जाता है। उनकी मृत्यु तेरह सौ इक्यानवे ईस्वी के आसपास मानी जाती है। आगे देखिए इनकी कवयित्री की भाषा शैली। लोक जीवन के तत्वों से प्रेरित ललित की रचनाओं में तत्कालीन पंडिताओं, भाषा, संस्कृत और दरबार के बोझ से दबी फारसी के स्थान पर जनता की सरल भाषा का प्रयोग हुआ है। यही कारण है कि ललित की रचनाएं सैकड़ों सालों से कश्मीरी जनता की स्मृति और वाणी में आज भी जीवित है। वे आधुनिक कश्मीर भाषा का प्रमुख स्तंभ मानी जाती है। ललित अपने वाकों के लिए प्रसिद्ध है। वाक उनकी लोकप्रिय शैली है। आगे देखिए पाठ का सार, कि जो वाक है उसका पाठ में कवयित्री क्या बता रही है, क्या कहना चाह रही है, ये इसमें देखते हैं। सबसे पहले पाठ का सार, सारांश क्या है। कवयित्री अनुभव करती है कि जीवन नश्वर और क्षणभंगुर है। क्षणभंगुर अर्थात कुछ ही समय के लिए है, उसके बाद में इसे नष्ट होना है, परंतु परमात्मा से मिलन नहीं हो पा रहा है। अतः उसके हृदय में एक तड़प सी उठती है। मुक्ति का द्वार तभी खुल सकता है जब मनुष्य न तो पूरी तरह भोगी हो और न योगी तपस्वी हो।
मध्यम मार्ग से ही मुक्ति मिल सकती है। हठ योग आदि साधना से उसे कुछ नहीं मिला। वह ईश्वर तो घट घट में बसता है, वह हिंदू मुसलमान में भेद नहीं कर सकता। ज्ञानी वही है जो स्वयं को पहचानता है और उसी के माध्यम से ईश्वर को जान पाता है। अब देखिए, आगे हम इनके पदों को रीड करते हैं। जो फर्स्ट पद है वो देखिए। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे हैं मेरे। जी में उठती रह रह हूँ, घर जाने की चाह है घेरे। सबसे पहले शब्दार्थ देखिए। भवसागर, भवसागर का अर्थ होता है संसार रूपी सागर। कच्चे सकोरे, कच्चे सकोरे यहाँ है क्षण भंगुर जीवन के लिए, अर्थात कुछ ही समय के जीवन के लिए, और उसे के बाद में उसे समाप्त होना है। हुक का अर्थ होता है तड़प या वेदना। व्यर्थ का अर्थ होता है बेकार। चाह का अर्थ होता है इच्छा। घेरे यानी कि चारों तरफ से उसे घेरे रखना। अब देखिए इसका अर्थ। प्रस्तुत पद हमारी क्षितिज पाठ्यपुस्तक के काव्यखंड भाग के चैप्टर नंबर टेन के वाक से ये पंक्तियाँ ली गई है। इसकी कवयित्री ललित जी है। प्रस्तुत पद में कवयित्री ने बताया है कि जो ईश्वर की प्राप्ति का मार्ग है वह नहीं मिल रहा है, कि कवयित्री परमात्मा से मिलने का लगातार प्रयास कर रही है, किंतु उनसे मिलन नहीं हो पा रहा है और उनके सारे प्रयत्न बेकार हो रहे हैं। अर्थ देखिए, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव। कवयित्री के अनुसार कि यह जीवन कच्चे धागे की डोर के समान नश्वर है। जिस तरीके से कच्चा धागा होता है वो कभी भी टूट सकता है, उसी प्रकार से ये जीवन भी क्या है, कच्चे धागे की डोर के समान है, कभी भी समाप्त हो सकता है। अर्थात ये कच्चे धागे की डोर के समान नश्वर है, यह कभी भी टूट सकता है, सांसों का ताना बाना अर्थात कभी भी जीवन समाप्त हो सकता है। कच्चे धा कच, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, की कवयित्री कह रही है कि यह जीवन कच्चे धागे की डोर सा नश्वर है, जिसके सहारे वह वह कौन, कवयित्री, वह प्रभु भक्ति की नाव को खे रही है, अर्थात प्रभु भक्ति की नाव को चलाए जा रही है।
जाने कब सुन मेरी पुकार, करे भवसागर पार। कि वह ईश्वर से प्रार्थना करते कह रही है कि पता नहीं कब जो है मेरी ईश्वर पुकार सुनेंगे। अर्थात वो लगातार जो है कच्चे के धागे से अपने इस प्रभु भक्ति को खींचे जा रही है, लेकिन पता नहीं प्रभु जो है उसकी पुकार वो कब सुनेंगे और कब उसके जीवन को पार लगाएँगे, अर्थात कब उसे अपने दर्शन देके उसके जीवन को पार लगाएँगे। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे हैं मेरे। कवयित्री आगे कहती है कि यह जीवन मिट्टी के कच्चे सकोरे के समान क्षण भंगुर है। जिस प्रकार से मिट्टी का जो कच्चा सकोरा होता है वो कभी भी टूट जाता है, हल्का हल्के से चोट से ही वो नष्ट हो जाता है। उसी प्रकार से जो जीवन है वो भी क्षण भंगुर है, यह कभी भी समाप्त हो सकता है। ये लंबे समय के लिए नहीं होता, को पता नहीं होता कि यह कब समाप्त हो जाए। जिस प्रकार से एक पानी का बबूला होता है वो कुछ समय के लिए होता है और वो उसके बाद में वो क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है। उसी प्रकार से जो जीवन है वो भी क्या है, क्षण भंगुर है, कभी भी समाप्त हो सकता है। कि यह जीवन मिट्टी के कच्चे सकोरे के समान है, इससे आयु रूपी जल वो टपक रहा है, अर्थात धीरे धीरे व्यक्ति की आयु समाप्त होती रहती है। जीवन निरंतर बीतता जाता है, अर्थात जीवन जो है वो निरंतर आगे बढ़ता हुआ जाता है और मृत्यु निकट आती जा रही है। जी में उठती रह रहे हूँ, घर जाने की चाह है घेरे। कवयित्री आगे कहती है कि प्रभु मिलने के सब प्रयास जो है मेरे क्या हो रहे हैं, विफल हो रहे हैं, बेकार हो रहे हैं। उससे मिलने के लिए मेरे हृदय में रह रह कर यानी कि बार बार एक तड़प सी उठ रही है कि अब मुझे प्रभु मिलने चाहिए, कि अब कब मुझे प्रभु मिलेंगे, कब मुझे प्रभु के दर्शन होंगे। और अब वह अपने घर अर्थात ईश्वर से मिलन की चाह रखती है। कवयित्री जो है उसके मन में एक ही चाह है कि वह ईश्वर के घर की चाह है, अर्थात ईश्वर के मिलन को वो जानना चाहती है, अर्थात ईश्वर के घर वो जाना चाहती है। एक बार फिर से देख लिए कि कवयित्री के अनुसार यह जीवन कच्चे धागे की डोर के समान नश्वर है, जिसके सहारे वह प्रभु भक्ति की नाव को खे रही है।
न जाने उसके देव उसकी पुकार कब सुनेंगे और कब उसको इस जीवन से पार लगाएँगे। कवयित्री आगे कहती है कि है जीवन मिट्टी के कच्चे सकोरे के समान क्षण भंगुर है। इसमें से आयु रूपी जल निरंतर टपकता रहता है, अर्थात जीवन निरंतर बीतता जा रहा है और मृत्यु निकट आती जा रही है। प्रभु मिलन के सब प्रयास जो है कवयित्री के बेकार हो रहे हैं। उसके हृदय में एक ही तड़प बार बार उठती है कि वह अपने प्रभु से कब मिलेगी। अब वह अपने घर अर्थात ईश्वर से मिलन की चाह रखती है और वो ईश्वर के घर जाना चाहती है। कवयित्री परमात्मा को पाने के लिए निरंतर प्रयास कर रही है, किंतु मिलन नहीं हो पा रहा, अर्थात ईश्वर से उसका मिलन नहीं हो पा रहा है, इसलिए उसके सारे प्रयत्न जो है वो बेकार हो रहे हैं। विशेष देखिए, प्रस्तुत पद में कवयित्री ने जीवन जीने के साधनों को कच्चे धागे की डोर के समान बताया है। नाव प्रभु भक्ति के लिए प्रयुक्त हुई है। इस पंक्ति में रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। इस पद में रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। रह रह पंक्ति में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। प्रस्तुत पद में घर परमात्मा लोक का प्रतीक है। ये हुआ हमारा फर्स्ट पद का अर्थ कंप्लीट। सेकंड पद है वो हम कल की क्लास में रीड करेंगे। आपको इस पद की व्याख्या करनी है। सबसे पहले आप कवयित्री परिचय व सारांश लिखेंगे। उसके बाद में आपको इस पद की व्याख्या फिर नोटबुक में राइट करनी है तथा साथ में चैप्टर नंबर नाइन काव्य खंड का जो कबीरदास जी द्वारा रचित है शब्द व साखियाँ, उसको आपको लर्न करना है। इसके साथ ही जो हमारा ग्रामर का टॉपिक है उपसर्ग, उसे भी आपको लर्न करना है। कल की क्लास में हम जो हमारा इस चैप्टर का सेकंड पद है वो स्टार्ट करेंगे।